NumPy library को देखते हुए हमने तकरीबन दो दिन इस पे काम किया। NumPy पे आज तीसरा दिन है और आज के दिन जो NumPy के डिफरेंट चीज़ें हम देखने वाले हैं उनको छोटे छोटे चंक्स में तोड़ के हम समझेंगे ताकि हमें NumPy की समझ आ जाए। अब NumPy क्यों ज़रूरी है सीखना, मैंने पिछले लेक्चर्स में भी बताया था। इस लेक्चर में मैं आपको बताता हूँ कि NumPy जो है वो बेसिकली आगे जो Deep Learning की आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क की लाइब्रेरीज हैं उसमें बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। मिसाल के तौर पर NumPy जहाँ पे यूज़ होती है उसको PyTorch की एक लाइब्रेरी के बारे में आपने सुना होगा, वहाँ पे यूज़ होती है। NumPy जो है वो आ, अगर PyTorch के अंदर हम टेंसर्स बनाते हैं तो NumPy में उनको अरेज बोला जाता है। तो अरेज और टेंसर तकरीबन सेम सेम है, जो मैंने पहले भी आपको बताया था। तो जब हम PyTorch के ऊपर जाएंगे यानी कि न्यूरल नेटवर्क की तरफ जाएंगे, टेंसर्स तब समझेंगे। बट फॉर now NumPy की अरेज हम इसको और भी डीपली जाके और एग्जामिन करते हैं। तो आज जिस चीज़ के बारे में मैं बात करूंगा वो है NumPy, जो मैंने पहले भी बता दिया। अब यहाँ पे मैं एक नई लाइब्रेरी फाइल बनाता हूँ, numpy dot I P Y N B। इसके अंदर हम आज के ऑपरेशंस जो हैं वो करेंगे और ऑब्वियसली हम NumPy की जो मेन लाइब्रेरी है उसके ऊपर रहते हुए ये काम करेंगे। ये सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको पहले भी बता दी थी कि आप किस तरीके से बेसिक एरे बना सकते हैं, रीशेप कैसे कर सकते हैं और बाकी indexing एंड स्लाइसिंग के ऊपर हम पहुंच चुके थे कि किस तरीके से आप प्रॉपर एक indexing कर सकते हैं। सो, आज मैं indexing से स्टार्ट करूंगा कि NumPy की एरे जब आप बनाते हैं तो उसको इंडेक्स कैसे किया जाता है और indexing होती क्या है। तो यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ मैं numpy indexing and slicing। इससे आपकी थोड़ी सी रेपिटेशन भी हो जाएगी, but it would be fine. तो मैं यहाँ से अपना python EDA का एनवायरनमेंट सेलेक्ट करता हूँ। हम करते हैं जी import numpy as np। इसको इंपोर्ट करके हमें पता चल जाएगा कि हमारा जो जुपिटर नोटबुक है इनसाइड VS Code वो कैसा चल रहा है। तो यहाँ पे NumPy को इंपोर्ट कर लिया हमने। अब एक एरे बनाते हैं, क्रिएट एन एरे। एरे बनाने के लिए फॉर एग्जांपल मैं इसको a is equal to np dot array बोल के इसके अंदर हम कोई भी एक अरे के एलिमेंट्स जो हैं वो रख देते हैं, one comma two comma three comma four comma five comma six comma seven. तो ये हमने एक अरे बना ली। अब इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से प्रिंट कर लेता हूँ। अगर आप गौर करें तो ये इसके इंडेक्स हैं, zero one two three four five six seven. Zero से इंडेक्स स्टार्ट होता है। तो हम अगर indexing करेंगे, मैं चाहता हूँ कि ज़ीरो इंडेक्स यहाँ पे प्रिंट करूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पे वन आ जाएगा। तो इसी तरीके से पांडास की स्लाइसिंग होती है और NumPy की भी ऐसे ही होती है। तो यहाँ पे हमने NumPy की स्लाइसिंग की स्टार्ट किया ज़ीरो से, तो वो वन आ गया, यानी कि पहला डिजिट। अगर मैं इसी को माइनस वन लिखता तो मेरे पास लास्ट डिजिट आता। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे तो zero one two three four five six six आएगी हमारी indexing. यहाँ पे minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven. तो अगर मैं माइनस टू करूँगा तो उल्टे हाथ से दो पॉइंट्स छोड़ के आपका जो है वो इंडेक्स होगा, ठीक है। सो इस तरीके से आप स्लाइसिंग कर सकते हैं, ख़ास तौर पे जब आप किसी NumPy array को देख रहे हो। अगर एक मैं और यहाँ पे एरे बनाऊं, b is equal to n p dot array, बल्कि इसको मैं ए रेंज कह देता हूँ, a range of zero comma 12 और ये 2 के साथ करें, मतलब मैं यहाँ पे एक जुफ्त तादाद की यानी कि इवन नंबर्स की मैंने यहाँ पे एक एरे बना लिया है, बी इसका नाम है। अब मैं चाहता हूँ कि बी को यहाँ पे प्रिंट करूँ और बी प्रिंट हो जाती है, then I can put any kind of index from here. But आप अगर गौर करें तो मैंने यहाँ पे अरे बनाई है ए रेंज के थ्रू, ठीक है। अब अगर मैं इसको रीशेप करूँ बी को, बी को मैं रीशेप करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको कहता हूँ B dot reshape, let's see, और इसको रीशेप करके हम टू बाई थ्री के अंदर कन्वर्ट करते हैं, and then we have this kind of 0 2 4 6 8 10, यानी कि सारे वही एलिमेंट्स हैं लेकिन ये टू बाई थ्री में कन्वर्ट हो जाएं। अब इसको मैं सी के ऊपर रख लेता हूँ तो हमारे पास सी आ गया ये वाला। अब अगर हम सी की indexing करेंगे तो जब मैं ज़ीरो प्रेस करता हूँ तो आप अगर गौर करें मेरे पास ये जो फर्स्ट एरे है ये वो आई है, ये वाली सेकंड एरे है मेरे पास, ठीक है। तो मेरे पास जो एरे है वो ज़ीरो इंडेक्स पे जितनी वैल्यूज़ हैं, तो अब ज़ीरो इंडेक्स इसका ये है और वन इंडेक्स इसका ये है, ठीक है। So this is how you can slice या select an array from the data, और यही चीज़ आपको जो है वो ईजीली जो है वो नज़र आ जाती है। अब अगर मैं वापस जाऊँ यहाँ पे, ए मैंने ज़ीरो किया था, मैं चाहता हूँ ज़ीरो और वन दोनों हो जाएं, तो आप गौर करें यहाँ पे ज़ीरो से वन मेरे पास अरे ये वाली आ रही है। But if I want to select 1 2 3 4, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे, उसके लिए हम देखते हैं। यहाँ पे अगर आप गौर करें, अ, यहाँ पे मैं कहता हूँ कि 1 वाला इंडेक्स है मेरे पास 2, 1 से लेके ऑनवर्ड सारे के सारे मेरे पास प्रिंट हो जाएं, ठीक है। अगर मैं चाहूँ 1 से लेके 5 तक हों तो मेरे पास ये होंगे, ठीक है। तो ये मैं एक रेंज भी बता सकता हूँ, कॉलन का मतलब है एक रेंज, रेंज ऑफ जो आपके एलिमेंट्स हैं वो। लेकिन यहाँ पे अगर मैं करूँगा 1 तो मेरे पास ये दूसरी वाली आ जाएगी, but if I से रीशेप बी इंटू टू बाई थ्री के बजाय मैं इसको थ्री बाई टू करता हूँ तो ये मेरे पास कुछ इस तरीके से आती है। अब अगर गौर करें तो इसका जो इंडेक्स 1 है वो फोर बाई सिक्स हो गया। And here we can also say कि अगर मैं ज़ीरो इंडेक्स करता हूँ तो पहले पहला हमारे पास आ जाएगा, फिर सेकंड, फिर थर्ड। तो ये मैं रीशेपिंग कर रहा हूँ, यानी कि हमारे पास जो अरे आ रही है टू डायमेंशन और उसकी शेप क्या है, जिसको हम मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है। तो मैट्रिक्स भी इसी तरीके से चलते हैं, बट we will see इंशाल्लाह फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स के किस तरीके से हमारे जो मैट्रिक्स है वो काम करते हैं। हमने फिर फिल्ट्रेशन भी देखी थी, ख़ास तौर पे अगर मैं सी को यहाँ पे प्रिंट करूँ तो फॉर एग्जांपल मैं सी को प्रिंट करता हूँ, ये टोटल मेरे पास सी की वैल्यू आ जाती है ये वाली। लेकिन मैं चाहता हूँ कि सी के अंदर जहाँ पे सी इज़ लेस देन 5 है वो प्रिंट करो, तो पूरे के पूरे डेटा में से सिर्फ वो आ जाएगा जो लेस देन 5 है। तो इसको मैंने उस दिन भी आपको समझाया था कि ये लेस देन 5 आ गया, एंड अगर करूँ सी इज़ ग्रेटर देन 7 तो ये मेरे पास, uh, no, not like this, It was working in another way, let me see, and bracket में आना था। Sometimes I always make mistake, sometimes I always की कर रहे हैं मैं इंग्लिश था। खैर, तो इस तरीके से आपके पास डिफरेंट वैल्यूज़ आ सकती हैं, बट you know that कि हमारे पास कुछ इस तरीके से एंड अगर लगेगा तो कुछ भी नहीं आएगा, अगर हम और लगाते हैं तो हमारे पास ये कंडीशन पूरी होती है। So you have to think about using and, और, और जो मैंने आपको यहाँ पे रिमाइंडर ऑपरेटर बताए थे वो भी आप देख सकते हैं। So there are many, many things like that. और अगर आप चाहें तो इक्वल इक्वल टू भी यूज़ कर सकते हैं। इन चीज़ों को हम बोलते हैं बुलियन ऑपरेटर्स। और बुलियन ऑपरेटर्स कौन-कौन से होते हैं मैं अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे एनलिस्ट बुलियन ऑपरेटर्स, इनको बुलियन भी कहते हैं या कंडीशनल ऑपरेटर्स भी बोलते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जब भी आप कोई काम करते हैं, फॉर एग्जांपल Data Science का या डेटा एनालिसिस का, और आप कंडीशंस को यूज़ करते हैं, खासतौर पे Data Science के अंदर एक्सेल को भी अगर आप यूज़ करते हैं तो आपके पास बुलियन ऑपरेटर्स या कंडीशनल ऑपरेटर्स होते हैं। तो मैं यहाँ पे कंडीशनल ऑपरेटर्स ऑपरेटर डॉट, मैं अगर इसको पीडीएफ लिख देता हूँ तो काफ़ी लोगों ने बनाई भी होगी PDF, obviously we will see that. तो अगर आप चेक करें तो यहाँ पे आपके पास कंडीशनल एंड ऑपरेटर्स जो हैं, बुलियन ऑपरेटर्स जो हैं वो इस तरीके से आ जाएंगे। There are many websites out there जिन्होंने इस पर काम किया हुआ है, तो आप उनसे देख के पता लगा सकते हैं कि कैसे कंडीशनल ऑपरेटर्स जो हैं वो काम करते हैं। फॉर एग्जांपल ये होते हैं, इक्वल टू हो तो इक्वल इक्वल है, फिर python के आप देख सकते हैं वो not equal to, greater than, less than, less than equal to, greater than equal to, और इस तरीके से आपके पास not equal to programming के अंदर कैसे यूज़ होते हैं और वैसे कैसे यूज़ होते हैं, लॉजिकल ऑपरेटर्स भी इन्हें बोला जाता है। तो ये आपके पास बुलियन आ जाते हैं। बुलियन होता है एंड और एंड और। फॉर एग्जांपल अगर आप चेक करें ये एंड है आपका, ठीक है, ये आपके पास और है, नॉट है। तो जावा में डिफरेंट होंगे, python में डिफरेंट होंगे। So you have to find out Python conditional and Boolean operator, Python conditional and Boolean operators. ये मैंने बेसिक लेक्चर के अंदर बड़ी अच्छे तरीके से कवर किए हैं। I am just giving you an idea कि आप कहाँ पे इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। There are many websites out there जहाँ पे आप इसको देख सकते हैं, इमेजेस में जाके आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। अदर देन that अगर आप यहाँ पे कहें ना, give me a table of Python conditional operators and Boolean operators with their function and definition, तो ये आपको प्रॉपर उठा के जो पोए डॉट कॉम है, ये चैट जीपीटी, वो आपको पूरे का पूरा एक टेबल बना देगा। So it's very easy to find out कि कौन कौन से आपके पास डिफरेंट किस्म के ऑपरेटर्स हैं और किस तरीके से वो काम करते हैं। And then, um, in that way you can use one और टू और थ्री ऑफ these, और आप इसको कॉन्जुगेट करके भी यूज़ कर सकते हैं और इसको, uh, डिफरेंट तरीकों से भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ये फिल्ट्रेशन के लिए बहुत अहम होते हैं जब भी आपने डेटा को फिल्टर करना होता है, ठीक है। सो यहाँ तक आपकी indexing एंड स्लाइसिंग जो है, uh, वो यहाँ पे ख़त्म होती है।